नमस्कार दोस्तों, निफ्टी चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैंने एक चीज़ समझाई थी कि finnifty का चार्ट सभी 21,300, 350, यहाँ मैंने लिखा ही था कि यहाँ एक ज़बरदस्त सपोर्ट है और ऊपर का दूरगामी लेवल भी बताया था कि फाइनल मंजिल जो इसकी है 21,580 से सिक्स, सिक्स हंड्रेड, एग्जैक्टली वही फाइनल मंजिल उसने हिट की। तो इस तरह से जो हमने लेवल निकाले बिल्कुल वही लेवल दिख आते हुए दिखाई दिए। लेवल टू लेवल बिल्कुल अच्छी तरह से ट्रेडिंग हुई और उसमें आपने अच्छा खासा प्रॉफिट अपना बनाया होगा। जहां सपोर्ट मैंने कहा है वहां पे अपना पूरा फोकस किया कीजिए, जहां रेजिस्टेंस है वहां पे आप निकलने की कोशिश किया कीजिए। तो इस तरह से आपने खूब फ़ायदा उठाया होगा। और midcapnifty मैंने कहा ही है कि जब तक 10,900 के नीचे, क्योंकि 10,900 एक फाइनल मंजिल थी जो मिल चुकी है, अगर जब तक उसके नीचे तो इसको इग्नोर कीजिए। तो आपने इग्नोर किया होगा तो आपने अच्छा खासा अपना पैसा बचा लिया होगा। तो आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए, नीचे फ्री TELEGRAM CHANNEL का लिंक दिया उसे जो क्लिक कीजिए और उसके अलावा जो डीमैट अकाउंट के लिंक दिए वहां से अपना डीमैट अकाउंट खोलिए और ट्रेडिंग को एंजॉय कीजिए। तो आइए अब हम आते हैं सेंसेक्स पे। देखिए सेंसेक्स में जो अब चार्ट पे सपोर्ट दिखाई दे रही है वो दिखा रही है seven four seventy three thousand four four eight. इस एरिया में अच्छी खासी सपोर्ट नजर आ रही है। अगर यहाँ से सपोर्ट लेता है सेंसेक्स, कोई डिप आता है सपोर्ट लेता है, तो फिर ऊपर के लेवल क्या होंगे, seventy three thousand sixty nine, six ninety, seventy four thousand seventy eight, seventy four thousand one sixty six और 74,463। ध्यान रहे 74,500 के आसपास एक नया रेजिस्टेंस पिछले दो दिनों में क्रिएट कर दिया है सेंसेक्स ने चार्ट। अब फ्रेश ब्रेकआउट कहाँ बनता है? फ्रेश ब्रेकआउट बनता है 74,500 के ऊपर ही। एक बार 74,510, 530 निकल गया तो ऊपर 74,700, 784 नेक्स्ट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। मतलब जहां भी रेजिस्टेंस हो वहां पे अपना एक प्रॉफिट जरूर बुक किया कीजिए। तो ये था प्राइस एक्शन सेंसेक्स। अब आते हैं क्रूड पे। क्रूड का मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि क्या दिख रहा है, 9082 एग्जैक्टली वही हिट हुआ क्रूड में 9082। फ्रेश ब्रेकआउट जो बनेगा 9112 के ऊपर बनता है। अगर एक बार इसके ऊपर ब्रेकआउट आ गया, मतलब इसके ऊपर सस्टेन हो गया क्रूड, तो 9231, 9415 और फिर 9565, ध्यान रहे 9565 बड़ा रेजिस्टेंस है, बाकी रास्ते में ये छोटे छोटे रेजिस्टेंस, ठीक है। ये फाइनल मंजिल होगी 9565 अगर 9112 के ऊपर एक बार क्रूड आ गया तो। बाकी अगर 9082 के नीचे नीचे रहा तो सेल ऑन राइज वाला मामला भी बन सकता है, नीचे की ओर फिर से 8919 और 8826 तक रिट्रेसमेंट दिख सकती है। 8826 पे अच्छी खासी सपोर्ट है, मतलब यहाँ तक बाय ऑन डिप है क्रूड 8826 तक। उसके बाद आते हैं हम गोल्ड में। गोल्ड में जो फ्रेश सपोर्ट बनी है वो बनी है 69,352 के आसपास। 69,352 तक बाय ऑन डिप है। 60,000 अगर यहाँ फिर से कोई डिप आता है 69,788 और 70,800 इसके ऊपर के लेवल होंगे। और फ्रेश ब्रेकआउट जो बनता है अगर एक बार 70,804 810 के ऊपर सस्टेन होता है गोल्ड, तो ऊपर आपको 71,304 47, 71,300 447 फिबोनाची रिट्रेसमेंट और हार्मोनिक पैटर्न के अकॉर्डिंग यहाँ पे एक रेजिस्टेंस निकल के दिखाई दे रहा है। तो ये है सारा प्राइस एक्शन इन तीनों का। उसके बाद आते हैं रुपया। रुपये में आपका प्राइस एक्शन क्या बनता है कि 83.61 के आसपास रेजिस्टेंस, 83.27 के नीचे ब्रेकडाउन और नीचे की ओर 83.12 पहला लेवल, सेकंड लेवल 83.05, यहाँ पे थोड़ी हल्की फुल्की सपोर्ट ले सकता है। अगर यहाँ सपोर्ट ना ली तो 83.01, 82.93 और फिर वापस 82.84 पे जाके सपोर्ट लेता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। तो ये है रुपये का हिसाब। स्टॉक्स जो चार्ट के अकॉर्डिंग हम आपको बताते हैं, कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, जो कुछ करना आप अपनी मर्जी से या किसी फाइनेंशियल एडवाइसर से करना है। तो आपको ये जो बताया जाता है सिर्फ चार्ट के अकॉर्डिंग। देखिए पीएनबी में अब एक तो चैनल पे ब्रेकआउट तो पहले ही आ चुका है 113 से 133 के ऊपर। ये इसी चैनल में कई महीने से, एक महीने क्या डेढ़ दो महीने से यहीं पे ट्रैवल कर रहा था। जब से 133 के ऊपर आया तो इसमें एक नई होप जागी। अब यहाँ पे फ्लैग बना रहा है, ये देखिए कितना सुंदर फ्लैग बनाया इसने। तो फ्लैग पे अगर ब्रेकआउट आता है तो उस चीज़ को आप स्टडी कर सकते हैं। दूसरा बी एल, बी एल में भी यही है, इसने भी चैनल पे ब्रेकआउट दिया है, ये वाला चैनल था जिसके ऊपर इसने ब्रेकआउट दिया है। अब उसके ऊपर फिर से ये भी फ्लैग बना रहा है, ये भी बड़ा सुंदर फ्लैग बना रहा है। ये देखिए चार्ट पे फ्लैग बन रहे हैं P N B, B L. बाकी H D F C bank कई महीनों की जद्दोजहद के बाद पूरा नीचे ज़बरदस्त कंसोलिडेशन के बाद अब ब्रेकआउट आया हुआ है, तो इसको भी आप स्टडी कर सकते हैं। ये एच डी एफ सी बैंक की है जो रैली को पूरा लीड कर रहा है इस बार की स्टॉक मार्केट। तो अब हम आते हैं finnifty पे। तो finnifty में 21,300, 313, ये तो आपको रट्टी गया होगा, ये एक बायो डिप है, यहाँ पे सपोर्ट है काफ़ी अच्छी खासी। यहाँ फिर से अगर finnifty को डिप मारती है तो सपोर्ट ले सकती है, अगर सपोर्ट लेती है तो ऊपर के जो इंपॉर्टेंट लेवल होंगे 368, 400, 476 और वापस 580, 600 इसके ऊपर का रेजिस्टेंस होगा। यहाँ पे 21,600 पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, यहाँ फिर से यहाँ से गिर सकती है finnifty नीचे की ओर, और 21,476, 400, 368 और 300, मतलब यहाँ पे एक रेंज है 21,300 से 21,600 की। जब तक इस रेंज में फंसी हुई है, यहाँ पे बाय यहाँ पे सेल वाला काम रहेगा। अगर इस रेंज के ऊपर निकलती है तो नई रेंज में चले जाएगी। क्यों? क्योंकि ऑल टाइम हाई जो इसका लगा था बैंक निफ्टी की तरह ही, ये भी ऑल टाइम हाई पे है और ऑल टाइम हाई लगा था 21,623। ये जो मैंने येलो लाइन लगाई है, मतलब खतरे का निशान, अगर ये खतरे का निशान टप गई, क्रॉस कर गई, तो 21,650 के ऊपर फ्रेश ब्रेकआउट बन सकता है और ऊपर 700, 720, 755 और 780 ऊपर के लेवल ये वाले रेजिस्टेंस का काम करेंगे। और ऊपर की ओर और भी लेवल 900, 943, 983 और 22,078, मतलब एक लंबी छलांग भी दिखाई दे रही है 22,100 तक, जो कि हार्मोनिक पैटर्न के अकॉर्डिंग ऊपर के लेवल दिख रहे हैं 22,080 तक के। तो ध्यान रखना, एक बार 21,653 क्रॉस करना काफ़ी ज़रूरी है। अगर ये क्रॉस करेगी तभी ब्लू स्काई जोन में आएगी, और ये ब्लू स्काई जोन के लेवल है 700, 720, 755, 780, 900, 943, 983 और 22,080। अब आते हैं हम, ये तो था finnifty का प्राइस एक्शन। अब आते हैं midcap nifty के price action. Mid cap Nifty मैंने कहा था जब तक 10,900 के नीचे नीचे है तो थोड़ा इग्नोर करो, इसकी तरफ ध्यान मत दो, जबकि दूसरे इंडेक्स काफ़ी अच्छा भाग दौड़ रहे हैं। अब वो भी बैंक निफ्टी finnifty पे रेजिस्टेंस पे खड़े हैं, ऑल टाइम हाई के लेवल पे है, खतरे के निशान पे है। जो खतरे का निशान क्रॉस करेंगे तो ठीक, नहीं करेंगे तो फिर आपको midcap nifty पर भी ध्यान देना होगा। midcap nifty आपको बताया हुआ है 10,690 से 700 के, के बीच का एरिया पे काफ़ी अच्छी सपोर्ट है। जब तक ये यहाँ पे सपोर्ट नहीं लेती तब तक मार्केट में कोई अच्छा प्राइस एक्शन नहीं बनता। 10,690, 700 तक कोई डिप आए, यहाँ पे सपोर्ट ले, तब जाकर ऊपर के लेवल 745, 788 और 900 इंपॉर्टेंट रहेंगे। जब तक 900 के नीचे इग्नोर कीजिए। 900 पे आपको मैंने बताया ही था, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ सेल ऑन राइज वाला मामला भी बनता है, पर थोड़ा इग्नोर करो। अगर bank H D F C bank, bank Nifty, fin Nifty सब क्रॉस कर जाते हैं तो उसका असर कहीं ना कहीं मिड कैप पर भी पड़ता है। तो इसलिए midcap NIFTY में सेलिंग की तरफ कम रहो, बाय ऑन डिप वाली तरफ ज़्यादा ध्यान रखो। अब आखिर midcap NIFTY अब ठीक कब होगी? वो तब होगी अगर 10,950 क्रॉस करे। 10,940 क्रॉस करते ही आप 10,900 का जो कॉल राइटर है वो फंस जाएगा, ट्रैप हो सकता है और शॉर्ट कवरिंग बन सकती है। अगर शॉर्ट कवरिंग बनी तो ऊपर के लेवल 10,984, 994, 11,006, 11,098 और 11,140, मतलब एक बार 10,940 के ऊपर midcap NIFTY आ गई तो फिर से धमाका इसका स्टार्ट हो जाए। अभी थोड़ी ठंडी पड़ गई है, खूब भाग गई है, काफ़ी नीचे से आई है बेचारी, तकरीबन 9,900 के आसपास डिप आ गया था, वहाँ से तकरीबन मुझे लगता है 1000 पॉइंट रिकवर हो चुकी है। तो अब थोड़ा सा सांस लेना तो लाजमी, खूब भाग चुकी है। अगर एक बार फिर से 10,940 का लेवल क्रॉस कर दिया तो वापस उन्हीं पुराने लेवल्स पर आ जाएगी, फिर से फिर धमाका करना शुरू कर देगी। तो इसलिए अभी वेट कीजिए, 10,900 क्रॉस करे तभी इसमें कोई मसाला तैयार होगा, वरना कोई मसाला इसमें नहीं है और इसकी तरफ फिर ध्यान मत दीजिए। 940 के ऊपर फिर से आप ध्यान दे सकते। तो ये था पूरा complete price action mid cap Nifty fin Nifty का। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।